वेल दोस्तों, इस video में हम देखने वाले हैं कि एक्सिस बैंक में सेविंग अकाउंट आप ऑनलाइन कैसे ओपन कर सकते हैं। एक्सिस बैंक में आपको ज़ीरो बैलेंस अकाउंट भी मिलेगा और आपको फंड मेंटेन वाला भी अकाउंट मिलेगा। Axis bank zero balance account तो ज़ीरो बैलेंस का अकाउंट है, लेकिन इसके पीछे बैंक ने काफी सारे अपने हिडन चार्जेस भी चिपकाए हैं। तो इस video में मेनली हम यही चीज समझने वाले हैं कि एक्सिस बैंक का ज़ीरो बैलेंस अकाउंट क्या हमारे लिए सही है, ओपन करना चाहिए या फिर नहीं। अगर ज़ीरो बैलेंस अकाउंट हमारे लिए सही नहीं है तो एक्सिस बैंक का फंड मेंटेन वाला अकाउंट क्या हम ओपन कर सकते हैं, कितना फंड मेंटेन करना पड़ेगा और क्या इसके फीस एंड चार्जेस रहते हैं, क्या हिडन चार्जेस हैं इनके, ये सब चीजें इस video में डिस्कस करेंगे। और बैंक ने अगर इतने हिडन चार्जेस लगाए हैं तो क्या हमें बेनिफिट्स और फीचर देते हैं, किनको ये सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि पूरी तरीके से सेविंग अकाउंट्स बेकार है, कुछ लोगों के लिए वर्थ it रह सकता है क्योंकि ये सेविंग अकाउंट्स में आपको कुछ अच्छे बेनिफिट्स और फीचर भी मिलते हैं। इस video में हम सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन से हिडन चार्जेस हैं और क्या इसके बेनिफिट्स हैं और कौन से लोग इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। उसके बाद लाइव हम देख लेंगे कि कैसे आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। लाइव स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस दिखाएंगे। तो भैया एक्सिस बैंक का आसप डिजिटल सेविंग अकाउंट जो कि अभी डिजिटल कैशबैक अकाउंट में कन्वर्ट कर दिया गया है, उस अकाउंट को यहाँ पर हम पहले कम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पहले इन्होंने बताया कि अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर आपको टेन परसेंट का कैशबैक मिलेगा और फाइव हंड्रेड का आपको गिफ्ट वाउचर मिलेगा। जो भी आप यहाँ पर डील रहेगी उसका गिफ्ट वाउचर आपको मिल जाएगा। कॉम्प्लीमेंट्री टिकट मिल जाएगा बुक माई शो पर, एवरी मंथ आपको मिलेगा। इसके साथ ही to fifty plus banking services इनकी आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी, आपको ब्रांच विजिट नहीं करना पड़ेगा। एक परसेंट का कैशबैक मिलेगा ऑनलाइन स्पेंड पर, जितना भी आप अपने डेबिट कार्ड से स्पेंड करेंगे एक परसेंट का आपको कैशबैक मिल जाएगा। Complimentary virtual e debit card मिल जाएगा जिसका कोई भी चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। इंश्योरेंस बेनिफिट भी मिल जाता है, इसके साथ ही आपको रिवार्ड पॉइंट भी मिलेंगे। तो ये सब चीजें हैं आप देख सकते हैं। इसके साथ ही आप अपना PAN card, Aadhaar card validate करेंगे, डिटेल्स फिल करेंगे, वीडियो केवाईसी कंप्लीट करेंगे, अकाउंट पर फंडिंग करेंगे और आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। देखिए अकाउंट ओपन करने का भी टाइम है, सुबह नौ बजे से लेकर रात आठ बजे तक आपको अकाउंट ओपन करना है। और जो अकाउंट ओपन होगा आपका we are open seven days, यानी आपको तीन सौ पैंसठ दिन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। देखिए फाइव हंड्रेड का जो गिफ्ट वाउचर मिलेगा उसको आप तीस दिन के अंदर अकाउंट ओपनिंग के बाद मिल जाएगा, उसको आप रिडीम कर सकते हो। कॉम्प्लीमेंट्री टिकट आपको बुक माई शो का मिलेगा एवरी मंथ और इसके साथ ही एक परसेंट का कैशबैक मिलेगा ई डेबिट कार्ड से। इसके साथ ही यहाँ पर इनके फीस एंड चार्जेस में देख सकते हैं कि कितना यहाँ पर आपको फंड मेंटेन करना पड़ेगा। मेट्रो सिटीज पर है तो सोलह हजार इनिशियल फंडिंग आपको करनी पड़ेगी। और नॉर्मली मैं आपको बताऊं कि अगर आप लिंक से अकाउंट ओपन करेंगे फाइव थाउजेंड आपको इनिशियल फंडिंग करनी पड़ेगी और फाइव थाउजेंड अकाउंट, अकाउंट आपको फंड मेंटेन करना पड़ेगा। ये तो यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है कि दो हज़ार पच्चीस सौ रूरल एरिया पर, लेकिन रूरल एरिया पर इनकी ब्रांचेस ही नहीं रहती हैं। पाँच हज़ार रुपये आपको एवरेज बैलेंस मेंटेन करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो आपको फंडिंग करनी पड़ेगी पाँच हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये फंडिंग करनी पड़ेगी। जो डेबिट कार्ड का ज्वाइनिंग फीस होता है फाइव नाइन्टी रुपीज़, वो भी आपका यहाँ पर पेड करना पड़ेगा शायद।
तो ये सब चीजें आप देख सकते हैं। इसके साथ ही अब हम बात कर लेते हैं कि एक्सिस बैंक ने और जो अपना अकाउंट लॉन्च किया है एक्सिस बैंक का अमेज सेविंग अकाउंट, जो कि इन्होंने बताया कि जीरो बैलेंस का अकाउंट है। लेकिन एक्सिस बैंक का जो अमेज सेविंग अकाउंट है इस पर एक बेहतरीन तगड़ा हिडन चार्जेस है। जो जीरो बैलेंस अकाउंट है, ये आपका जीरो बैलेंस अकाउंट तो रहता है, कोई भी आपको यहाँ पर फंड मेंटेन नहीं करना है, लेकिन इस अकाउंट पर आपको प्लान परचेज करना पड़ेगा। दो सौ रुपए मंथली आपको प्लान परचेज करना पड़ेगा, तभी आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। देखो भैया, इस पे आपको बेनिफिट्स भी काफी तगड़े लेवल के मिलते हैं, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा कि किसके लिए अकाउंट बेहतर हो सकता है। इसके साथ ही complimentary three Amazon prime membership भी आपको मिल जाती है थ्री मंथ की, यानी प्राइम मेंबरशिप फाइव नाइनटी नाइन रुपीज की आपको प्राइम मेंबरशिप आपको फ्री में मिल जाती है। साथ ही बुक माई शो से अगर आप चार हजार रुपए तक आप कोई भी बुकिंग करते हैं तो चार सौ रुपए का आपको डिस्काउंट मिल जाता है। इसके साथ ही आपको बीस हजार का अगर आप शॉपिंग कर लेते हैं, दो हजार ईज रिवार्ड पॉइंट आपको मिलेगा। दो हजार ईज रिवार्ड पॉइंट आपका दो हजार रुपए के बराबर होता है, यानी जो दो सौ रुपए फीस अगर आपका लग रहा है तो दो हजार रुपए आपको रिवार्ड पॉइंट भी तो मिल जाएगा और उसको आप रिडीम कर सकते हो। यहाँ पर समझने वाली बात यह हो जाती है कि पर मंथ अगर आपका बीस हजार रुपए कहीं भी आप पेमेंट्स करते हैं, ट्रांजैक्शन नहीं, किसी को आपने एनईएफटी किया, आरटीजीएस किया, वो सब यहाँ पर इंक्लूड नहीं होगा। आपने किसी को बीस हजार रुपए पेमेंट किया तब आपको दो हजार ईज रिवार्ड पॉइंट मिल जाएंगे, लेकिन आप बीस हजार रुपए जब एक्सपेंड करेंगे तभी आपको ये रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपने दस हजार कर दिया, अठारह हजार कर दिया, उन्नीस हजार कर दिया, पंद्रह हजार, तब आपको ये रिवार्ड पॉइंट नहीं मिलेगा। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है कि ये अकाउंट उसके लिए बेनिफिशियल होगा जिसका ट्रांजेक्शन ज्यादा होता है, जिसको ज्यादा पेमेंट करना पड़ता है। और इसके साथ ही कोई भी एटीएम का चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा, ना तो कोई आपसे चेकबुक का चार्ज लिया जाएगा। जैसे आपको एक्सिस बैंक के डिजिटल कैशबैक अकाउंट में मिलता है, उसी तरीके से आपको अमेज सेविंग अकाउंट पर भी मिल जाता है। ये सारे फीचर आप देख सकते हैं कि काफी सारे इसमें बेनिफिट्स और फीचर मिलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमने एक्सिस बैंक के दोनों सेविंग अकाउंट को कंपेयर कर लिया, एक्सिस बैंक का Amaze saving account, Axis bank का digital cashback account. Cashback account में ध्यान रखना है कि आपको टेन परसेंट का अमेजन फ्लिपकार्ट पर कैशबैक मिलेगा। यहाँ पर जिस भी अकाउंट को आप ओपन करना चाहते हैं तो अकाउंट ओपन करने का डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर इस पेज पर आ जाएंगे। देख सकते हैं फोर स्टेप में आपका फॉर्म कंप्लीट होगा। सबसे पहले यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर देंगे, नीचे यहाँ पर आधार नंबर या फिर वीआईडी नंबर, अगर आपके पास आधार कार्ड का नंबर है तो आधार नंबर डालेंगे, वीआईडी नंबर है तो वीआईडी नंबर डालेंगे। और उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर देना है। और यहाँ पर जो आप मोबाइल नंबर देंगे तो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक वाला मोबाइल नंबर देना है। और यहाँ पर दोनों टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद आपको I agree कर लेना है। देन आपके नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा और उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। ओटीपी डाल के यहाँ पर आपको कंफर्म ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका ओटीपी देख सकते हैं कि वेरीफाइड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जितने भी आपसे परमिशन मांगता है सभी परमिशन को आपको अलाउ कर लेना है। अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड से काफी डिटेल्स ये मैच कर लेता है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी देनी है और वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो आपकी ईमेल आईडी पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल के यहाँ पर आपको कंफर्म ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
और देन यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर आपको कुछ अपनी पर्सनल डिटेल्स देनी है, marital status, education qualification, occupation का टाइप, सोर्स ऑफ फंड, ये सारी चीजें अपने हिसाब से आप फिल कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आप एनुअल इनकम डालेंगे, उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको अपनी फैमिली डिटेल्स देनी है। फादर का फर्स्ट नेम देंगे, लास्ट नेम देंगे, उसके बाद मदर का first name, last name, father का नेम जो आप देंगे आपके एज पर पैन कार्ड रहेगा। उसके बाद नॉमिनी ऐड करना है तो ऐड नॉमिनी प्लस वाले आइकन पर ऐड नॉमिनी पर आप क्लिक करेंगे तो नॉमिनी का यहाँ पर आप नाम डालेंगे, नॉमिनी की डिटेल्स यहाँ पर फिल करेंगे, नॉमिनी का फुल नेम, नॉमिनी के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। देन आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद एड्रेस कंफर्मेशन आ जाएगा। आपके आधार कार्ड पर जो एड्रेस रहता है वो बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। अगर कम्युनिकेशन एड्रेस भी आप अपना आधार एड्रेस बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर यस कर देंगे, अगर नहीं बनाना चाहते हैं तो नो करके मैनुअली आप अपना एड्रेस फिल कर सकते हैं। उसके बाद परमानेंट रेजिडेंस का टाइप आप ऑन डाल देंगे, खुद का घर है तो ऑन डाल देंगे। और उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको बैंक की ब्रांचेस मिल जाएंगी। बैंक की ब्रांचेस अगर आपकी नियरेस्ट जो भी ब्रांच रहती है तो यहाँ पर मिल जाएगी। अगर आपको ब्रांचेस चेंज भी करनी है तो चेंज ब्रांचेस पर क्लिक कर देंगे तो आपकी नियरेस्ट जितनी भी ब्रांचेस रहती हैं तो यहाँ पर अपने हिसाब से आप ब्रांच यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ब्रांच सेलेक्ट करके प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद पूरा डिटेल्स यहाँ पर रिव्यू करा दिया जाएगा। यहाँ पर अपना जो भी आपने फॉर्म फिल किया है फॉर्म आप चेक कर सकते हैं। देन यहाँ पर आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप डन करोगे उसके बाद यहाँ पर आप देखिए वीडियो केवाईसी का इंस्ट्रक्शन आपके सामने आ जाएगा। देखिए फोर जी इंटरनेट कनेक्शन या फाइव जी इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। आपको अपना पैन कार्ड अपने साथ रखना है, आपको लाइटिंग अच्छी होनी चाहिए। इसके साथ ही ब्लैक या ब्लू कलर का पेन आपको अपने साथ रखना है। उसके बाद कनेक्ट टू एजेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहीं पर देख सकते हैं कि चैट और वीडियो रहेगा। आप चैट भी कर सकते हैं एजेंट से कि आप जल्दी थोड़ा वीडियो केवाईसी अपनी कनेक्ट कीजिए। और यहाँ पर वीडियो केवाईसी आपसे एजेंट कनेक्ट हो जाएंगे और वीडियो केवाईसी कंप्लीट करेंगे। वीडियो केवाईसी कंप्लीट के बाद देखिए इनिशियल फंडिंग करनी पड़ेगी और जो इनिशियल फंडिंग होता है तो केवल आप अपने डेबिट कार्ड का कर सकते हैं या फिर इनिशियल फंडिंग आप चाहते हैं तो पाँच हज़ार रुपये इनिशियल फंडिंग भी कर सकते हैं। देखो इनिशियल फंडिंग जब तक आप नहीं करोगे तो जो भी आपका मेंटेनेंस चार्ज होता है वो आपका लगेगा आपके अकाउंट पर। तो और जैसे आप इनिशियल फंडिंग कर देंगे उसके बाद देखिए सक्सेसफुली आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा और इंस्टेंट आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड भी देखने को मिल जाएगा। और इसका सीवीवी नंबर भी देख सकते हैं कि आपका अकाउंट डिटेल्स वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाता है। और इसके मोबाइल ऐप को डाउनलोड करके इसकी मोबाइल बैंकिंग को भी आप यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों एक्सिस बैंक का आप digital saving account online open कर सकते हैं। अगर आपको कैशबैक अकाउंट ओपन करना है तो कैशबैक अकाउंट ओपन कर सकते हैं, अमेज अकाउंट ओपन करना है तो अमेज अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। दोनों अकाउंट के फीचर बेनिफिट्स और हिडन चार्जेस मैंने इस वीडियो में आपको कंप्लीट बता दिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।